जय हिंद फ्रेंड्स, मैं सौरभ झा आपका स्वागत करता हूं आपके अपने channel BSA government job news channel पे। आज हम लोग सभी प्रकार के कॉम्पिटिटिव exams को ध्यान में रखते हुए current affairs के मोस्ट इंपॉर्टेंट सवालों को देखेंगे, साथ ही साथ इन सवालों से जुड़े संभावित प्रश्नों को डिस्कस करेंगे जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप क्लास को अधिक से अधिक शेयर करें ताकि अधिक संख्या में बच्चे क्लास में आकर क्लास का लाभ उठा सकें। आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप क्लास में सारे सवालों के आंसर किया करें और प्लीज़ क्लास को सपोर्ट करें, क्लास को लाइक और शेयर अवश्य करें। तो चलिए शुरू करते हैं क्लास और देखते हैं हमारा पहला सवाल। चांद पर झंडा स्थापित करने वाला दुनिया का दूसरा देश कौन सा है? आंसर करेंगे, चांद पर झंडा स्थापित करने वाला दुनिया का दूसरा देश कौन सा है? अगर आपसे पूछे कि चांद पर झंडा स्थापित करने वाला दुनिया का पहला देश कौन सा है, तो याद रखना है चांद पर झंडा स्थापित करने वाला दुनिया का पहला देश है अमेरिका, और चांद पर झंडा स्थापित करने वाला दुनिया का दूसरा देश बना है चीन। तो याद रखिएगा, चांद पर झंडा स्थापित करने वाला दुनिया का पहला देश अमेरिका और चांद पर झंडा स्थापित करने वाला दुनिया का दूसरा देश बना है चाइना। तो आपका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी। इसके अलावा आप जानते हैं चीन से सवाल क्या-क्या पूछ सकता है। दुनिया का पहला पृथ्वी विज्ञान उपग्रह किसने लॉन्च किया है? तो चीन ने। याद रखिएगा, पहला पृथ्वी विज्ञान उपग्रह किसने लॉन्च किया है? तो दुनिया का पहला पृथ्वी विज्ञान उपग्रह चीन के द्वारा लॉन्च किया गया है। नाम क्या है बताएंगे? दुनिया का पहला पृथ्वी विज्ञान उपग्रह किसने लॉन्च किया? चीन ने लॉन्च किया है। और नाम क्या है? तो याद रखिएगा गुआंगमू। याद रखिएगा नाम क्या है? गुआंगमू। ठीक है, तो चीन के द्वारा दुनिया का पहला पृथ्वी विज्ञान उपग्रह गुआंगमू लॉन्च किया गया है, याद रखिएगा, जो यूनाइटेड नेशन 2030 एजेंडा के तहत पहला उपग्रह है, याद रखेंगे। इसके अलावा अगर आपसे पूछे कि अंतरिक्ष में चलने वाली पहली चीनी अंतरिक्ष यात्री महिला में नाम क्या है आपको बताना है। ठीक है, तो अंतरिक्ष में चलने वाली, अंतरिक्ष में चलने वाली, आंसर करेंगे, अंतरिक्ष में चलने वाली पहली चीनी महिला अंतरिक्ष यात्री का नाम क्या है? पहली चीनी महिला अंतरिक्ष यात्री का नाम क्या है? अंतरिक्ष में चलने वाली पहली चीनी महिला अंतरिक्ष यात्री का नाम क्या है?
तो अंतरिक्ष में चलने वाली पहली चीनी महिला अंतरिक्ष यात्री का नाम है, याद रखिएगा वांग यपिंग। ठीक है, वांग यपिंग। तो ये सवाल आपसे पूछ सकता है, वांग यपिंग याद रखना है। ठीक है, तो याद रखिएगा चीन के सेंझाऊ थर्टीन अंतरिक्ष मिशन के तहत वांग यपिंग अंतरिक्ष में चलने वाली पहली चीनी महिला अंतरिक्ष यात्री बन गई है। तो अंतरिक्ष में चलने वाली पहली चीनी महिला अंतरिक्ष यात्री कौन बनी है? वांग यपिंग, याद रखिएगा। तो चांद पर झंडा स्थापित करने वाला दुनिया का दूसरा देश चीन, याद रखिएगा। और चीन से और भी क्या क्या सवाल पूछ सकता है? आप जानते हैं चाय का सबसे अधिक उत्पादन विश्व में कहाँ पे होता है? चीन में। तो चाय का सबसे अधिक उत्पादन कहाँ होता है? चीन में। अगर आपसे पूछे विश्व में सबसे अधिक कपास का उत्पादन कहाँ होता है? चीन में। अगर आपसे पूछे विश्व में सबसे अधिक चावल और गेहूं का उत्पादन कहाँ होता है? तो चीन में। विश्व में सबसे अधिक चावल और गेहूं का उत्पादन कहाँ होता है? चीन में। अगर आपसे पूछे विश्व में सबसे अधिक तंबाकू का उत्पादन कहाँ पे होता है? तो चीन में। ठीक है, इसके अलावा अगर आपसे पूछे विश्व में सबसे अधिक सोयाबीन का उत्पादन कहाँ होता है? तो चीन में। ठीक है, तो याद रखिएगा विश्व में सबसे अधिक सोयाबीन, चाय, कपास, चावल, गेहूं और तंबाकू का उत्पादन चीन में होता है। ठीक है, तो ये भी सवाल इंपॉर्टेंट है। इसके अलावा आप जानते हैं चीन की मुद्रा क्या है? चीन की मुद्रा रेनमिनबी है, याद रखिएगा चीन की मुद्रा रेनमिनबी है। और चीन का सर्वाधिक जनसंख्या वाला शहर है शंघाई, याद रखिएगा चीन का सर्वाधिक जनसंख्या वाला शहर है शंघाई। शंघाई जो है क्या कहा जाता है? तो शंघाई को याद रखना है कि चीन का मैनचेस्टर कहा जाता है। ठीक है, शंघाई देश का सबसे बड़ा, यानी शंघाई जो है चीन का सबसे बड़ा सूती वस्त्र उद्योग केंद्र है, इसलिए शंघाई को क्या कहा जाता है? चीन का मैनचेस्टर भी कहा जाता है, याद रखिएगा। तो चीन चाय, सोयाबीन, कपास, चावल, गेहूं और तंबाकू के उत्पादन में अग्रणी है, याद रखिएगा। ठीक है, और चीन की मुख्य भाषा क्या है? तो आप जानते हैं मंदारिन। मंदारिन जो है चीन की मुख्य भाषा है, याद रखिएगा। ठीक है, तो क्लास को प्लीज एक बार आप लोग शेयर कर दें ताकि और भी बच्चे क्लास में आ सकें। अगला सवाल, केरल तमिलनाडु तट पर दिसंबर 2020 को आए चक्रवात का नाम बताएं। तो आपको बताना है कि केरल तमिलनाडु के तट पर दिसंबर 2020 में आए चक्रवात का नाम क्या था। तो आपको पता होगा कि आंसर क्या होना चाहिए, तो याद रखना है बरवी। बरवी चक्रवात जो है केरल तमिलनाडु के तट पर आया था, याद रखिएगा बरवी चक्रवात केरल और तमिलनाडु के तट पर आया था, बरवी चक्रवात। ठीक है, और इसका नामांकन किस देश ने किया था? तो ये आपसे पूछ सकता है बरवी चक्रवात का नामांकन किसने किया? तो बताएं बरवी चक्रवात का नामांकन किसने किया था? मालदीव ने।
ठीक है, मालदीव ने किया था, यानी मालदीव द्वारा। तो आपको याद रखना है कि बरवी चक्रवात दिसंबर 2020 में केरल और तमिलनाडु के तट पर आया था। बरवी चक्रवात का नामांकन मालदीव के द्वारा किया गया था, याद रखेंगे। तो आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर बी। इसके अलावा अगर आपसे पूछे निवार, निवार चक्रवात का नामांकन किसने किया? निवार चक्रवात कहाँ आया था? तो निवार चक्रवात तमिलनाडु और पुदुचेरी में आया था, याद रखना है। निवार चक्रवात तमिलनाडु और पुदुचेरी के आसपास आया था। और इसका नामांकन किस देश के द्वारा किया गया? निवार चक्रवात का नामांकन किसने किया? इंपॉर्टेंट है, नामांकन ईरान के द्वारा किया गया। ठीक है, नामांकन किसके द्वारा किया गया? ईरान के द्वारा। तो याद रखिएगा ईरान के द्वारा इसका नामांकन किया गया, इंपॉर्टेंट सवाल है। तो निवार चक्रवात तमिलनाडु और पुदुचेरी में आया था। निवार चक्रवात का नामांकन ईरान के द्वारा किया गया था, याद रखिएगा। ठीक है, तो केरल और तमिलनाडु तट पर दिसंबर 2020 को आए चक्रवात का नाम क्या था? बरवी। और बरवी का नामांकन किसने किया? तो मालदीव ने किया था, याद रखिएगा। अब यहां से और भी सवाल आपका पूछता है, जैसे आपसे पूछेगा जवाद चक्रवात कहाँ आया था? तो जवाद चक्रवात आपको याद रखना है कि उड़ीसा, आंध्र प्रदेश और पश्चिम बंगाल के तट पर आया था जवाद चक्रवात। और जवाद चक्रवात का नामांकन किसने किया था? तो सऊदी अरब। ये इंपॉर्टेंट है, जवाद चक्रवात का नामांकन किसने किया? तो सऊदी अरब ने नामांकन किया। तो अगर आपसे पूछे जवाद चक्रवात का नामांकन किसने किया, तो जवाद चक्रवात का नामांकन सऊदी अरब के द्वारा किया गया था। जवाद चक्रवात कहाँ आया था? तो उड़ीसा, आंध्र प्रदेश, वेस्ट बंगाल, यानी बोल सकते हैं बंगाल की खाड़ी या पश्चिम बंगाल। तो उड़ीसा, पश्चिम बंगाल और आंध्र प्रदेश में आया था। ठीक है, तो ये भी इंपॉर्टेंट सवाल है, तो याद रखिएगा जवाद चक्रवात उड़ीसा, वेस्ट बंगाल और आंध्र प्रदेश में आया था। जवाद चक्रवात का नामांकन सऊदी अरब के द्वारा किया गया। इसके अलावा आपसे पूछा जा सकता है कि गुलाब चक्रवात का नामांकन किसने किया? तो याद रखिएगा गुलाब चक्रवात का नामांकन पाकिस्तान के द्वारा किया गया। अगर आपसे पूछे गुलाब चक्रवात का नामांकन किसने किया, तो पाकिस्तान के द्वारा गुलाब चक्रवात का नामांकन किया गया था। गुलाब चक्रवात आंध्र प्रदेश एवं बंगाल की खाड़ी में आया था। ठीक है, गुलाब चक्रवात आंध्र प्रदेश और बंगाल की खाड़ी में आया था। ठीक है, तो आंध्र प्रदेश और बंगाल की खाड़ी में आया था गुलाब चक्रवात। गुलाब चक्रवात का नामांकन पाकिस्तान के द्वारा किया गया, याद रखिएगा। आपसे पूछेगा शाहीन चक्रवात, तो शाहीन नाम जो है किसने दिया? तो शाहीन चक्रवात का नामांकन किसने किया? इंपॉर्टेंट सवाल है, कतर। याद रखिएगा शाहीन चक्रवात का नामांकन किसने किया? कतर के द्वारा शाहीन चक्रवात का नामांकन किया गया कतर के द्वारा। और शाहीन चक्रवात पूर्वोत्तर अरब सागर में आया था, तो याद रखिएगा शाहीन चक्रवात का नामांकन कतर देश के द्वारा किया गया। अगर आपसे पूछे यास चक्रवात का नामांकन किसने किया, इंपॉर्टेंट सवाल है, बताएंगे यास चक्रवात का नामांकन किसने किया? यास चक्रवात का नामांकन किसने किया?
तो यास चक्रवात का नामांकन किसने किया? तो ओमान। याद रखिएगा, यास चक्रवात का नामांकन किनके द्वारा किया गया? तो ओमान देश के द्वारा, ओमान देश के द्वारा यास चक्रवात का नामांकन किया गया था। यास चक्रवात उड़ीसा और पश्चिम बंगाल में आया था। कहाँ आया था? उड़ीसा और वेस्ट बंगाल। तो याद रखिएगा, यास चक्रवात उड़ीसा और वेस्ट बंगाल में आया था और यास चक्रवात का नामांकन ओमान देश के द्वारा किया गया था, याद रखेंगे। तोकाते चक्रवात आप लोग जानते होंगे, तो आपसे पूछेगा तोकाते चक्रवात कहाँ आया था? तोकाते चक्रवात भारत के किस राज्य में आया था तोकाते चक्रवात, और तोकाते चक्रवात का नामांकन किसने किया था? तो याद रखना है तोकाते चक्रवात का नामांकन म्यांमार के द्वारा किया गया था। तोकाते चक्रवात का नामांकन म्यांमार द्वारा किया गया था। तोकाते चक्रवात का नामांकन म्यांमार द्वारा किया गया था। और तोकाते चक्रवात भारत के किस राज्य में आया था? तो आपको याद रखना है गुजरात, महाराष्ट्र और कर्नाटक। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट सवाल है, तो याद रखना है कि तोकाते चक्रवात का नामांकन म्यांमार के द्वारा रखा गया। तोकाते चक्रवात गुजरात, महाराष्ट्र और कर्नाटक में आया था, याद रखिएगा। ठीक है, तो क्लास को प्लीज एक बार आप लोग शेयर कर दें, आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे। अगला सवाल, किस देश ने दिसंबर 2020 में जलवायु आपातकाल की घोषणा की? आंसर करेंगे, किस देश के द्वारा दिसंबर 2020 में जलवायु आपातकाल की घोषणा की गई? तो जलवायु आपातकाल की घोषणा करने वाला कौन सा देश है? तो सही आंसर क्या होगा? न्यूजीलैंड। याद रखिएगा, पूछेगा आपसे ये सवाल कि जलवायु आपातकाल की घोषणा करने वाला देश कौन है? तो न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड ने दिसंबर 2020 में जलवायु आपातकाल की घोषणा की थी। आंसर ऑप्शन नंबर ए। आपको पता होगा न्यूजीलैंड को दक्षिण का ब्रिटेन कहा जाता है। याद रखिएगा, न्यूजीलैंड को दक्षिण का ब्रिटेन कहा जाता है। न्यूजीलैंड कहाँ है? तो आप जानते हैं न्यूजीलैंड दक्षिणी प्रशांत महासागर में स्थित है। तो याद रखना है दक्षिणी प्रशांत महासागर में स्थित न्यूजीलैंड देश अपनी भौतिक दशाओं के कारण दक्षिण का ब्रिटेन कहा जाता है न्यूजीलैंड को। तो न्यूजीलैंड को दक्षिण का ब्रिटेन कहा जाता है। और न्यूजीलैंड के बारे में आपसे पूछे कि न्यूजीलैंड की खोज किसने की, तो न्यूजीलैंड की खोज किसने की? ओबल तस्मान। याद रखिएगा न्यूजीलैंड की खोज किसने की? ओबल तस्मान ने न्यूजीलैंड की खोज की थी। तो अगर आपसे पूछे न्यूजीलैंड की खोज किसने की, तो न्यूजीलैंड की खोज ओबल तस्मान के द्वारा की गई थी, याद रखिएगा। और न्यूजीलैंड में अनेक द्वीप हैं, आप जानते हैं न्यूजीलैंड में अनेक द्वीप हैं, याद रखिएगा। ठीक है, और आपसे पूछेगा न्यूजीलैंड की राजधानी कहाँ है, तो वेलिंगटन। न्यूजीलैंड की राजधानी कहाँ है, तो अगर आपसे पूछे न्यूजीलैंड की राजधानी कहाँ पे है, तो न्यूजीलैंड की राजधानी है वेलिंगटन। ठीक है, न्यूजीलैंड की राजधानी है वेलिंगटन। और न्यूजीलैंड के बारे में आप जानते हैं न्यूजीलैंड को कीवी का देश भी कहा जाता है। न्यूजीलैंड की राजधानी वेलिंगटन है, याद रखिएगा। और न्यूजीलैंड में कौन सी जनजाति निवास करती है, तो न्यूजीलैंड में माओरी जनजाति निवास करती है। तो याद रखना है माओरी जनजाति के लोग कहाँ रहते हैं, तो न्यूजीलैंड में माओरी जनजाति के लोग रहते हैं। ठीक है, तो माओरी जनजाति के लोग न्यूजीलैंड में रहते हैं। न्यूजीलैंड का राजधानी वेलिंगटन है, याद रखिएगा। ठीक है, और इसे कीवी का देश भी कहा जाता है। तो जलवायु आपातकाल की घोषणा करने वाला देश कौन सा है? न्यूजीलैंड। न्यूजीलैंड ने जलवायु आपातकाल की घोषणा की थी, याद रखिएगा। तो आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर ए। इसके अलावा ऑस्ट्रेलिया से आप याद रख सकते हैं, यहाँ से भी इंपॉर्टेंट सवाल बनेगा कि ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कहाँ है? तो आप जानते हैं ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी है कैनबरा और विश्व का छठा बड़ा देश है ऑस्ट्रेलिया। विश्व का छठा बड़ा देश है ऑस्ट्रेलिया। तो याद रखिएगा, विश्व का छठा बड़ा देश है ऑस्ट्रेलिया। क्षेत्रफल के आधार पर विश्व का छठा बड़ा देश है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया की राजधानी कैनबरा है। ऑस्ट्रेलिया को द्वीपीय महादेश अथवा द्वीपीय देश भी कहा जाता है। ऑस्ट्रेलिया को प्यासी भूमि का देश भी कहा जाता है। ऑस्ट्रेलिया महाद्वीप की खोज जेम्स कुक के द्वारा की गई थी, याद रखिएगा। और आपको पता होगा विश्व का सबसे छोटा और सबसे कम जनसंख्या वाला महाद्वीप है ऑस्ट्रेलिया। तो विश्व का सबसे छोटा और सबसे कम जनसंख्या वाला महाद्वीप कौन सा है? ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया में गिब्सन, सिम्पसन, ग्रेट सैंडी और ग्रेट विक्टोरिया नामक मरुस्थल पाए जाते हैं। तो पूछेगा Gibson, Simpson, Great Sandy, Great Victoria मरुस्थल कहाँ पाए जाते हैं? तो ऑस्ट्रेलिया में पाए जाते हैं। ठीक है, इसके अलावा आपको याद रखना है ऑस्ट्रेलिया में कुलगाड़ी और कालगाड़ी नामक सोने की खान से यानी गोल्ड माइंस है ऑस्ट्रेलिया में। नाम क्या है? कुलगाड़ी और कालगाड़ी। तो कुलगाड़ी और कुलगाड़ी और कालगुली नामक गोल्ड माइंस किस देश में है? तो ऑस्ट्रेलिया में है, याद रखिएगा। इसके अलावा ग्रेट डिवाइडिंग रेंज कहाँ पे है? तो ऑस्ट्रेलिया में ग्रेट डिवाइडिंग रेंज है, याद रखिएगा। इसके अलावा आप जानते हैं ग्रेट बैरियर रीफ कहाँ पे है? तो संसार की सबसे लंबी प्रवाल भित्ति का नाम है Great Barrier Reef. Great Barrier Reef Australia में है, याद रखिएगा। ठीक है, और जापान से पूछ सकता है, जापान को भूकंपों का देश कहा जाता है। ठीक है, जापान को क्या कहा जाता है? तो याद रखना है जापान को भूकंपों का देश कहा जाता है, जो कि ज़्यादा पूछा जाता है। ठीक है, और भी जापान से सवाल पूछ सकता है कि जापान में कौन-कौन सा आपका कौन-कौन सा द्वीप है जापान में। ठीक है, तो वो आप याद रख सकते हैं, जैसे होन्शू द्वीप कहाँ पे है जापान में, होकेडो द्वीप जापान में, क्यूशू द्वीप जापान में, शिकोकू द्वीप जापान में। ठीक है, तो जापान को सूर्योदय का देश कहा जाता है, जापान को भूकंपों का देश कहा जाता है, जापान को पूर्व का ग्रेट ब्रिटेन कहा जाता है। जापान के चार प्रमुख द्वीप हैं होन्शू, होकेडो, क्यूशू, शिकोकू, याद रखिएगा। फ्यूजियामा ज्वालामुखी कहाँ पे है? जापान में है, याद रखिएगा। ठीक है, तो जलवायु आपातकाल की घोषणा करने वाला देश कौन सा है? तो न्यूजीलैंड, याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट सवाल है। ठीक है, चलिए तो क्लास को एक बार आप लोग शेयर कर दीजिए। किस राज्य की विधानसभा ने ऑनलाइन गेम पर प्रतिबंध लगाने का बिल पास किया है? तो आंसर करेंगे किस राज्य की विधानसभा के द्वारा ऑनलाइन गेम पर प्रतिबंध लगाने का बिल पास किया गया है। ठीक है, तो आपका आंसर क्या होगा? Option number B, Andhra Pradesh. याद रखिएगा आंध्र प्रदेश राज्य की विधानसभा के द्वारा ऑनलाइन गेम पर प्रतिबंध लगाने का बिल पास किया गया है। तो आंसर क्या होगा? आंध्र प्रदेश। आंध्र प्रदेश विधानसभा के द्वारा ऑनलाइन गेम पर प्रतिबंध लगाने का बिल पास किया गया है, याद रखिएगा, आंसर ऑप्शन बी।
ठीक है, अगर आपसे पूछे भारत का पहला घास संरक्षण क्षेत्र कहाँ विकसित किया गया है, बताएंगे भारत का पहला घास संरक्षण क्षेत्र कहाँ स्थापित किया गया है? भारत का पहला घास संरक्षण क्षेत्र, भारत का पहला घास संरक्षण क्षेत्र कहाँ स्थापित किया गया है? तो याद रखिएगा रानीखेत उत्तराखंड। इंपॉर्टेंट सवाल है, भारत का पहला घास संरक्षण क्षेत्र रानीखेत उत्तराखंड में स्थापित किया गया है, याद रखिएगा। ठीक है, इसके अलावा आपसे पूछ सकता है कि भारत का सबसे बड़ा 10 मेगावाट हरित हाइड्रोजन संयंत्र किसके द्वारा बनाया जाएगा? तो याद रखिएगा गेल के द्वारा भारत का सबसे बड़ा हरित हाइड्रोजन संयंत्र स्थापित किया जा रहा है, याद रखिएगा। ठीक है, अगर आपसे पूछे कि भारत की पहली ग्रीन हाइड्रोजन मोबिलिटी परियोजना कहां स्थापित किया जा रहा है, तो याद रखिएगा लद्दाख में भारत की पहली ग्रीन हाइड्रोजन मोबिलिटी परियोजना स्थापित की जा रही है। ठीक है, अगर आपसे पूछे सबसे अधिक ऊंचाई वाला हर्बल पार्क कहाँ कहाँ पे है? भारत का सबसे अधिक ऊंचाई वाला हर्बल पार्क, सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित हर्बल पार्क कहाँ पे है? सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित हर्बल पार्क कहाँ पे है बताएंगे? भारत में सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित हर्बल पार्क कहाँ पे है? तो इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखिएगा। भारत में सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित हर्बल पार्क है चंडीगढ़, चमोली उत्तराखंड में। कहाँ पे? चमोली उत्तराखंड में। तो याद रखिएगा भारत में सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित हर्बल हर्बल पार्क कहाँ पे है? तो भारत में सबसे अधिक ऊंचाई पर स्थित हर्बल पार्क है चमोली उत्तराखंड में, याद रखिएगा। ठीक है, बताएंगे भारत का पहला वज्रपात अनुसंधान, भारत का पहला वज्रपात वज्रपात अनुसंधान परीक्षण केंद्र कहाँ पे है? भारत का पहला वज्रपात, इंपॉर्टेंट सवाल है, भारत का पहला वज्रपात अनुसंधान अनुसंधान परीक्षण केंद्र कहाँ पे है? अनुसंधान परीक्षण केंद्र कहाँ पे है? तो भारत का पहला वज्रपात अनुसंधान परीक्षण केंद्र कहाँ पे है? तो याद रखना है बालासोर उड़ीसा। तो ये इंपॉर्टेंट सवाल है, बालासोर उड़ीसा। तो याद रखिएगा कहाँ पे है? बालासोर उड़ीसा में। ठीक है, भारत का पहला वज्रपात अनुसंधान परीक्षण केंद्र कहाँ पे है? तो भारत का पहला वज्रपात अनुसंधान परीक्षण केंद्र बालासोर उड़ीसा में स्थापित किया गया है, याद रखिएगा। ठीक है, अगला सवाल, नौवां अंतर्राष्ट्रीय सैंड आर्ट फेस्टिवल 2020 किस राज्य में सेलिब्रेट किया जा रहा है? तो आंसर करेंगे नौवां अंतर्राष्ट्रीय सैंड आर्ट फेस्टिवल 2020 किस राज्य में सेलिब्रेट किया जा रहा है?
तो आपका सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए, उड़ीसा। तो याद रखिएगा नौवां अंतर्राष्ट्रीय सैंड आर्ट फेस्टिवल 2020 उड़ीसा में सेलिब्रेट किया गया, ठीक है। तो नौवां अंतर्राष्ट्रीय सैंड आर्ट फेस्टिवल कहाँ सेलिब्रेट किया गया? तो याद रखना है अंतर्राष्ट्रीय सैंड आर्ट फेस्टिवल 2020 उड़ीसा में सेलिब्रेट किया गया। आंसर ऑप्शन नंबर ए, ठीक है। इसके अलावा उड़ीसा में कौन कौन सा त्यौहार मनाया जाता है आपको पता है? तो नुआखाई त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? तो याद रखिएगा नुआखाई उड़ीसा का प्रमुख त्यौहार है नुआखाई। तो ये सवाल इंपॉर्टेंट है। तो नुआखाई महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो याद रखिएगा उड़ीसा में नुआखाई महोत्सव मनाया जाता है। अगर आपसे पूछे रज महोत्सव कहाँ मनाया जाता है, तो रज महोत्सव भी उड़ीसा में मनाया जाता है, रज महोत्सव, ठीक है। तो याद रखिएगा रज महोत्सव उड़ीसा में मनाया जाता है। नुआखाई कहाँ का त्यौहार है? तो नुआखाई उड़ीसा का त्यौहार है। इसके अलावा याद रखना है तोसाली राष्ट्रीय शिल्प मेला कहाँ पे लगता है? तो तोसाली राष्ट्रीय शिल्प मेला उड़ीसा में लगा था, ये भी आपको याद रखना है। इसके अलावा आपसे पूछेगा राजा परवा त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? राजा परवा त्यौहार तो उड़ीसा में मनाया जाता है राजा परवा त्यौहार, ठीक है। तो नुआखाई त्यौहार उड़ीसा, रज महोत्सव उड़ीसा, राजा परवा त्यौहार उड़ीसा में मनाया जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। तो नौवां अंतर्राष्ट्रीय सैंड फेस्टिवल 2020 किस राज्य में सेलिब्रेट किया गया? उड़ीसा में सेलिब्रेट किया गया, याद रखिएगा। कुछ प्रमुख महोत्सव जो एग्जाम में पूछा जाता है आप याद रखिएगा। जैसे आपसे पूछेगा एप्पल फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है, बताइएगा भारत के किस राज्य में एप्पल फेस्टिवल मनाया जाता है? तो एप्पल फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? तो याद रखना है जम्मू कश्मीर में। एप्पल फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? तो जम्मू कश्मीर में एप्पल फेस्टिवल मनाया जाता है। अगर आपसे पूछे हॉर्नबिल महोत्सव कहाँ मनाया जाता है, इंपॉर्टेंट सवाल है, हॉर्नबिल महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो याद रखना है कि हॉर्नबिल महोत्सव नागालैंड में मनाया जाता है। तो अगर आपसे पूछे कि हॉर्नबिल त्यौहार कहाँ मनाया जाता है, तो नागालैंड में हॉर्नबिल महोत्सव मनाया जाता है, याद रखिएगा। अगर आपसे पूछे अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव कहाँ मनाया जाता है, अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव कहाँ मनाया मनाया गया? अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव कहाँ मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव आपको बताना है, अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2021 कहाँ मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2021 आपको याद रखना है गोवा में मनाया गया, ठीक है। गोवा की राजधानी पणजी में, तो आप याद रखिएगा पणजी में मनाया गया। तो अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2021 कहाँ मनाया गया? तो अंतर्राष्ट्रीय विज्ञान महोत्सव 2021 पणजी में मनाया गया, याद रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा पूछ सकता है वांगला फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? वांगला फेस्टिवल किस राज्य में मनाया जाता है? वांगला फेस्टिवल इंपॉर्टेंट सवाल है, वांगला फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? इसके अलावा चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है, चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? तो वांगला फेस्टिवल और चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? तो आपको याद रखना है मेघालय में। कहाँ पे मनाया जाता है? मेघालय में, ठीक है। तो वांगला फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? तो मेघालय में मनाया जाता है वांगला फेस्टिवल। और चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? मेघालय में ही चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल मनाया जाता है। तो वांगला फेस्टिवल और चेरी ब्लॉसम फेस्टिवल मेघालय में मनाया जाता है, याद रखिएगा, ठीक है।
इंपॉर्टेंट सवाल था। इसके अलावा आपसे पूछ सकता है एक सवाल, आ, आपसे पूछ सकता है कलरव पक्षी महोत्सव कहाँ मनाया गया? कलरव पक्षी महोत्सव, कलरव पक्षी महोत्सव कहाँ मनाया गया? बताएंगे कलरव पक्षी महोत्सव कहाँ मनाया गया? तो कलरव पक्षी महोत्सव याद रखना है जमुई बिहार में मनाया गया। कहाँ मनाया गया? जमुई बिहार, ठीक है। कलरव पक्षी महोत्सव कहाँ मनाया गया? तो कलरव पक्षी महोत्सव 2021 जमुई बिहार में मनाया गया, याद रखिएगा, ठीक है। इसके अलावा इंपॉर्टेंट सवाल बनेगा, निमाड़ी मिर्च महोत्सव किस राज्य में मनाया जाता है? निमाड़ी मिर्च महोत्सव फटाफट बताएंगे, निमाड़ी मिर्च महोत्सव किस राज्य में मनाया गया? तो याद रखना है मध्य प्रदेश में मनाया गया निमाड़ी मिर्च महोत्सव। तो निमाड़ी मिर्च महोत्सव किस राज्य में मनाया गया? मध्य प्रदेश में मनाया गया निमाड़ी मिर्च महोत्सव। मांडू महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो मांडू महोत्सव भी मनाया जाता है मध्य प्रदेश में, ठीक है। तो मांडू महोत्सव कहाँ मनाया गया? मध्य प्रदेश में मनाया गया। मांडू महोत्सव मध्य प्रदेश में मनाया गया। निमाड़ी मिर्च महोत्सव याद रखिएगा। केरल याद रख लीजिएगा क्योंकि केरल से सवाल जरूर पूछेगा त्यौहार से रिलेटेड। जैसे आपसे पूछेगा मकर विलक्कू त्यौहार कहाँ मनाया जाता है, तो मकर विलक्कू त्यौहार आप याद रखिएगा केरल में मनाया जाता है। मकर विलक्कू त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? तो मकर विलक्कू त्यौहार केरल में मनाया जाता है। इंपॉर्टेंट सवाल है, मकर विलक्कू त्यौहार केरल में मनाया जाता है, याद रखिएगा। इसके अलावा कल्पति रथ महोत्सव, कल्पथी रथ महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो कल्पति रथ महोत्सव भी केरल में मनाया जाता है, ठीक है। तो कल्पति रथ महोत्सव केरल, मकर विलक्कू त्यौहार केरल, याद रखिएगा। इसके अलावा पूछ सकता है बथुकम्मा त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? बथुकम्मा महोत्सव कहाँ मनाया जाता है? तो बथुकम्मा याद रखना है तेलंगाना में मनाया जाता है। बथुकम्मा त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? तो तेलंगाना में बथुकम्मा त्यौहार मनाया जाता है। इसके अलावा तेलंगाना में याद रखना है बोनालू त्यौहार मनाया जाता है। तो बथुकम्मा और बोनालू त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? तो बथुकम्मा और बोनालू त्यौहार कहाँ मनाया जाता है? तेलंगाना में, ठीक है। तो तेलंगाना राज्य में बथुकम्मा और बोनालू त्यौहार मनाया जाता है, याद रखिएगा, ठीक है। थाई पुसम किस राज्य का त्यौहार है? थाई पुसम इंपॉर्टेंट है, तो थाई पुसम तमिलनाडु का त्यौहार है, याद रखिएगा। थाई पुसम कहाँ का त्यौहार है? तो थाई पुसम तमिलनाडु राज्य का त्यौहार है, इसको आप नोट कर लीजिएगा। थाई पुसम तमिलनाडु राज्य का त्यौहार है, याद रखिएगा। और काला घोड़ा महोत्सव कहाँ का त्यौहार है? तो काला घोड़ा महोत्सव महाराष्ट्र का त्यौहार है, याद रखिएगा। काला घोड़ा महोत्सव किस राज्य का त्यौहार है? तो काला घोड़ा महोत्सव महाराष्ट्र राज्य का त्यौहार है, काला घोड़ा महोत्सव, याद रखिएगा, ठीक है। तो थाईपुसम तमिलनाडु का त्यौहार है, काला घोड़ा महोत्सव महाराष्ट्र का त्यौहार है, याद रखिएगा, ठीक है। तो क्लास को प्लीज एक बार शेयर कर दीजिएगा और लाइक नहीं की है तो लाइक कर देंगे। अगला सवाल, नागरिक सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो आंसर करेंगे नागरिक सुरक्षा दिवस कब मनाया जाता है? सिविल डिफेंस डे कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा 6 दिसंबर, 6 दिसंबर को नागरिक सुरक्षा दिवस मनाया जाता है। तो आपका आंसर क्या हुआ? 6 दिसंबर को सिविल डिफेंस डे या नागरिक सुरक्षा दिवस मनाया जाता है 6 दिसंबर को। तो याद रखिएगा 6 दिसंबर को नागरिक सुरक्षा दिवस मनाया जाता है।
अगला सवाल, पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी के जीवन पर लिखी गई 40 years with Abdul Kalam untold stories शीर्षक किताब का विमोचन किसने किया? तो आंसर करेंगे पूर्व राष्ट्रपति डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम के जीवन पर लिखी गई पुस्तक 40 years with Abdul Kalam untold stories किताब का विमोचन किनके द्वारा किया गया? ठीक है, तो आप जानते हैं एपीजे अब्दुल कलाम भारत के कितनवें नंबर के राष्ट्रपति थे? तो भारत के ग्यारहवें राष्ट्रपति थे। याद रखिएगा, अगर आपसे पूछे एपीजे अब्दुल कलाम भारत के कितनवें नंबर के राष्ट्रपति थे, तो याद रखिएगा एपीजे अब्दुल कलाम भारत के ग्यारहवें प्रेसिडेंट थे। एपीजे अब्दुल कलाम भारत के ग्यारहवें प्रेसिडेंट थे। एपीजे अब्दुल कलाम भारत के ग्यारहवें प्रेसिडेंट थे। एपीजे अब्दुल कलाम जी को मिसाइल मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है। ठीक है, तो एपीजे अब्दुल कलाम भारत के ग्यारहवें राष्ट्रपति थे, उन्हें मिसाइल मैन ऑफ इंडिया कहा जाता है और उन पर लिखित पुस्तक है forty years with Abdul Kalam untold stories. इसका विमोचन किसने किया था? तो एम वेंकैया नायडू जी के द्वारा किया गया था। ठीक है, तो याद रखिएगा एपीजे अब्दुल कलाम जी के जीवन पर लिखित पुस्तक 40 years with Abdul Kalam untold stories पुस्तक का विमोचन किनके द्वारा किया गया? तो एम वेंकैया नायडू जी के द्वारा किया गया। आंसर ऑप्शन बी। अगला सवाल, किस राज्य की सरकार ने छठी से बारहवीं तक के छात्रों को ऑनलाइन पढ़ाई के लिए मुफ्त टैबलेट देने की घोषणा की है? तो आंसर करेंगे किस राज्य की सरकार के द्वारा क्लास एट से क्लास ट्वेल्थ तक के छात्रों को ऑनलाइन पढ़ाई के लिए मुफ्त टैबलेट देने की घोषणा की गई है? तो सही आंसर क्या होगा? हरियाणा। ठीक है, तो याद रखिएगा हरियाणा सरकार के द्वारा आठवीं से बारहवीं तक के छात्रों को ऑनलाइन पढ़ाई करने के लिए मुफ्त टैबलेट देने की घोषणा की गई है। आंसर ऑप्शन बी। अगला सवाल, रवि पटवर्धन का निधन 5 दिसंबर 2020 को हो गया, वो किस लिए जाने जाते हैं? तो आंसर करेंगे रवि पटवर्धन जी का संबंध किस क्षेत्र से था? रवि पटवर्धन जी का निधन हो गया है, तो आपको बताना रवि पटवर्धन जी का निधन हो गया, वह किस क्षेत्र से संबंधित थे? तो आपका सही आंसर क्या होगा? टीवी कलाकार। याद रखिएगा टीवी कलाकार रवि पटवर्धन जी का निधन हो गया है। ठीक है, तो आपका आंसर क्या होगा? टीवी कलाकार थे रवि पटवर्धन, याद रखिएगा। तो टीवी कलाकार रवि पटवर्धन जी का निधन हो गया है, याद रखेंगे। ठीक है, आंसर ऑप्शन नंबर बी। अगला सवाल, उपराष्ट्रपति श्री एम वेंकैया नायडू ने दिसंबर 2020 में किस पूर्व प्रधानमंत्री को श्रद्धांजलि देते हुए उनके सम्मान में एक स्मारिका डाक टिकट जारी किया? तो आंसर करेंगे उपराष्ट्रपति श्री एम वेंकैया नायडू जी के द्वारा 2020 में किस पूर्व प्रधानमंत्री को श्रद्धांजलि देते हुए उनके सम्मान में एक स्मारिका डाक टिकट जारी किया गया?
तो आंसर क्या होना चाहिए? याद रखना है Indra Kumar Gujral, option number D. ठीक है, तो उपराष्ट्रपति श्री एम वेंकैया नायडू जी के द्वारा 2020 में पूर्व प्रधानमंत्री इंद्र कुमार गुजराल को श्रद्धांजलि देते हुए उनके सम्मान में एक स्मारिका डाक टिकट जारी किया गया। तो इंद्र कुमार गुजराल जी को श्रद्धांजलि देते हुए एक स्मारिका डाक टिकट जारी किया गया था, किनके द्वारा? उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू जी के द्वारा। तो आंसर हो गया ऑप्शन नंबर डी, याद रखिएगा। अगला सवाल, माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी बढ़ गई है? तो आंसर करेंगे माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी बढ़ गई है। तो आपका सही आंसर क्या होना चाहिए? माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई कितनी बढ़ गई है बताएं। तो याद रखना है क्या होगा answer? Option number B 86 centimetre. Mount Everest की ऊंचाई कितनी बढ़ गई है? तो याद रखना है माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई 86 सेंटीमीटर बढ़ गया। तो कितना बढ़ गया है? 86 सेंटीमीटर। माउंट एवरेस्ट की ऊंचाई बढ़ गई है 86 सेंटीमीटर, याद रखिएगा। अगला सवाल, माउंट एवरेस्ट की नई ऊंचाई कितनी है? तो अच्छा सवाल है, आपको बताना है माउंट एवरेस्ट की नई ऊंचाई कितनी है, क्योंकि माउंट एवरेस्ट का ऊंचाई बढ़ गया है, तो अभी वर्तमान में माउंट एवरेस्ट का ऊंचाई कितना पाया गया ये आपको बताना है। तो माउंट एवरेस्ट की नई ऊंचाई कितनी है आप बताएंगे। आप जानते हैं माउंट एवरेस्ट को नेपाल में क्या कहा जाता है? सागर माथा कहा जाता है। याद रखिएगा, माउंट एवरेस्ट को नेपाल में क्या कहा जाता है? सागर माथा कहा जाता है। नेपाल में सागर माथा कहा जाता है। माउंट एवरेस्ट को नेपाल में सागर माथा कहा जाता है, याद रखिएगा। और आपको पता है विश्व की सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट। ठीक है, विश्व की सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट। माउंट एवरेस्ट को नेपाल में सागर माथा कहा जाता है, याद रखिएगा। और, और माउंट एवरेस्ट का ऊंचाई कितना है? तो आपका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए 8848.86 मीटर। ठीक है, तो याद रखिएगा विश्व की सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट। माउंट एवरेस्ट को नेपाल में सागर माथा कहा जाता है। माउंट एवरेस्ट की नई ऊंचाई है 8848.86 मीटर। ठीक है, समझ में आया? तो आंसर क्या हो गया? ऑप्शन नंबर ए। ठीक है, तो याद रखिएगा इसको। इसके अलावा यहाँ से और भी सवाल आपका पूछ सकता है, जैसे आपसे पूछ दे, ठीक है, कि भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, तो आप जानते हैं के टू गाडविन आस्टिन। अगर आपसे पूछे भारत की सर्वोच्च चोटी कौन सी है, तो भारत की सर्वोच्च चोटी है के टू गाडविन आस्टिन। क्या है? भारत की सर्वोच्च ऊंची चोटी है के टू गॉडविन ऑस्टिन। भारत की सबसे ऊंची चोटी है के टू गॉडविन ऑस्टिन। तो याद रखना है भारत की सबसे ऊंची चोटी है के टू गॉडविन ऑस्टिन। ठीक है, और याद रखना है के टू गॉडविन ऑस्टिन कहाँ पे है? पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में है। तो भारत की सबसे ऊंची चोटी है के टू गॉडविन ऑस्टिन, जो कि पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में है, याद रखिएगा। और अगर आपसे पूछे भारत स्थित सबसे ऊंची चोटी यानी निर्विवादित भारत की सबसे ऊंची चोटी अगर आपसे पूछेगा तब आप आंसर करेंगे कंचनजंगा। ठीक है, भारत की सबसे ऊंची चोटी है के टू गाडविन ऑस्टिन, लेकिन ये पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में है। लेकिन अगर आपसे पूछे निर्विवाद निर्विवाद भारत की सबसे ऊंची चोटी, तब आप आंसर क्या करेंगे? निर्विवाद भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? तो निर्विवाद भारत की सबसे ऊंची चोटी है कंचनजंगा। कहाँ पे है? सिक्किम में है। तो निर्विवाद भारत की सबसे ऊंची चोटी है कंचनजंगा। क्या है? कंचनजंगा। कहाँ पे है? तो सिक्किम में है कंचनजंगा, याद रखिएगा। तो बिना विवाद का भारत की सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? कंचनजंगा, जो कि सिक्किम में है, याद रखिएगा। ठीक है, तो ये भी सवाल इंपॉर्टेंट है, तो आपको याद रखना है। ठीक है, और याद रखिएगा कि के टू गॉडविन ऑस्टिन भारत की सबसे ऊंची चोटी है जो कि पाक ऑक्यूपाइड कश्मीर में पड़ता है। और याद रखिएगा के टू गाडविन ऑस्टिन विश्व की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है। के टू गाडविन ऑस्टिन काराकोरम पर्वत श्रेणी में पड़ता है। ठीक है, तो के टू गाडविन ऑस्टिन विश्व की दूसरी सबसे ऊंची चोटी है, याद रखिएगा। और एवरेस्ट तो आप जानते हैं विश्व की सबसे ऊंची चोटी है माउंट एवरेस्ट। तो समझ में आ गया कि माउंट एवरेस्ट की नई ऊंचाई क्या है। तो याद रखिएगा माउंट एवरेस्ट की नई ऊंचाई है 8848.86 मीटर। आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए। तो क्लास को प्लीज़ एक बार आप लोग शेयर करें और लाइक नहीं किए हैं तो लाइक कर दीजिए। अगला सवाल, कोविड 19 वैक्सीन के लिए drug controller general of India ने किस कंपनी को भारत में पहली बार मंजूरी दी? तो आंसर करेंगे कोविड 19 वैक्सीन के लिए drug controller general of India ने किस कंपनी को भारत में पहली बार मंजूरी दी? तो आपका आंसर क्या होगा? फाइजर। याद रखिएगा आंसर क्या होगा? फाइजर। ठीक है, तो कोविड 19 के लिए drug controller general of India ने फाइजर कंपनी को भारत में पहली मंजूरी दी। तो आपका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, तो कोविड 19 वैक्सीन के लिए drug controller general of India के द्वारा फाइजर कंपनी को भारत में पहली मंजूरी दी गई, याद रखिएगा। अगला सवाल, इसरो अपने क्रू रहित गगनयान की पहली लॉन्चिंग कब करेगा? तो आंसर करेंगे इसरो के द्वारा क्रू रहित गगनयान की पहली लॉन्चिंग कब की जाएगी? ठीक है, तो इसरो जो है क्रू रहित गगनयान की पहली लॉन्चिंग कब करेगा ये आपको बताना है। तो आपका आंसर होगा वर्ष 2021 में। याद रखना है वर्ष 2021 में इसरो ने क्रू रहित गगनयान की पहली लॉन्चिंग की। तो आंसर क्या होगा? वर्ष 2021 में इसरो ने क्रू रहित गगनयान की पहली लॉन्चिंग की है। तो आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, याद रखिएगा। ठीक है, समझ में आ गया? तो याद रखना है वर्ष 2021। अगर आपसे पूछे, ठीक है, अगर आपसे पूछे दुनिया का पहला आर्टिफिशियल जहाज कौन सा है, बताएंगे दुनिया का पहला आर्टिफिशियल जहाज कौन सा है? दुनिया का पहला आर्टिफिशियल जहाज का नाम क्या है?
दुनिया का आर्टि दुनिया का पहला आर्टिफिशियल जहाज़ का नाम क्या है? तो ये पूछ सकता है आपसे सवाल में मेफ्लावर 400। याद रखिएगा मेफ्लावर 400 क्या है, आपसे पूछेगा मेफ्लावर 400 क्या है, तो दुनिया का पहला आर्टिफिशियल जहाज़ है मेटफ्लावर 400, याद रखिएगा। और मेटफ्लावर 400 अंटार्कटिक महासागर को पार करने वाला विश्व का पहला मानव रहित जहाज बना है, तो इसलिए ये इंपॉर्टेंट है। तो मेटफ्लावर 400 क्या है? तो दुनिया का पहला आर्टिफिशियल जहाज है मेटफ्लावर 400, याद रखिएगा। और यह जो मेटफ्लावर 400 है ये करता क्या है? तो समुद्री प्रदूषण तथा पानी में मौजूद प्लास्टिक का विश्लेषण करता है, इसलिए इंपॉर्टेंट है। तो नाम याद रखिएगा, मेटफ्लावर 400 दुनिया का पहला आर्टिफिशियल जहाज है जो समुद्री प्रदूषण तथा पानी में मौजूद प्लास्टिक का विश्लेषण करता है। ठीक है, इंपॉर्टेंट है ये। चलिए अगला सवाल देखते हैं। पिक्सेल ने इसरो के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए, इसके तहत वह कौन सा उपग्रह लॉन्च करेगा? तो आंसर करेंगे पिक्सेल ने इसरो के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किया है, इसके तहत वह कौन सा उपग्रह लॉन्च करेगा? तो पिक्सेल और इसरो के बीच में समझौता हुआ है, जिसके तहत कौन सा उपग्रह लॉन्च किया जाएगा? तो रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट। तो याद रखिएगा पिक्सेल और इसरो के बीच में समझौता हुआ है, जिसके तहत रिमोट सेंसिंग उपग्रह को लॉन्च किया जाएगा। तो आपका आंसर क्या है? ऑप्शन नंबर सी, याद रखिएगा। ठीक है, तो पिक्सल ने इसरो के साथ एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं, जिसके तहत रिमोट रिमोट सेंसिंग सैटेलाइट को लॉन्च किया जाएगा, याद रखिएगा। अगर आपसे पूछेगा नूरी रॉकेट का परीक्षण किसने किया है, मोस्ट इंपॉर्टेंट सवाल है, नूरी रॉकेट का परीक्षण किसने किया है? आपको याद है किस देश के द्वारा नूरी रॉकेट का परीक्षण किया गया? नूरी रॉकेट का परीक्षण किस देश के द्वारा किया गया है? तो याद रखिएगा नूरी रॉकेट का परीक्षण दक्षिण कोरिया के द्वारा किया गया है। ठीक है, दक्षिण कोरिया ने पहला स्वदेशी रूप से विकृत विकसित दक्षिण कोरिया ने पहला स्वदेशी रूप से विकसित रॉकेट नूरी का सफल परीक्षण किया है। तो इसलिए इंपॉर्टेंट है, नूरी रॉकेट का परीक्षण किस देश ने किया है? तो नूरी रॉकेट का परीक्षण किस देश के द्वारा किया गया? दक्षिण कोरिया देश के द्वारा नूरी रॉकेट का परीक्षण किया गया, याद रखिएगा। ठीक है, अगला सवाल, डब्ल्यू एम ओ संयुक्त राष्ट्र विश्व मौसम संगठन की ग्लोबल क्लाइमेट ग्लोबल क्लाइमेट 2020 रिपोर्ट के अनुसार 2016 के बाद दूसरा सबसे गर्म वर्ष कौन सा होने जा रहा है? तो आंसर करेंगे डब्ल्यू एम ओ संयुक्त राष्ट्र विश्व मौसम संगठन की ग्लोबल क्लाइमेट 2020 रिपोर्ट के अनुसार 2016 के बाद दूसरा सबसे गर्म वर्ष कौन सा रहा, ये आपको बताना है। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट सवाल है, आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर सी 2020। याद रखिएगा कि संयुक्त राष्ट्र विश्व मौसम संगठन की ग्लोबल क्लाइमेट 2020 रिपोर्ट के अनुसार 2016 ईस्वी के बाद दूसरा सबसे गर्म वर्ष रहा वर्ष 2020। ठीक है, तो वर्ष 2020 जो है बहुत ज़्यादा गर्म वर्ष रहा, आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी।
अगला सवाल, पीएम नरेंद्र मोदी ने आगरा में मेट्रो रेल प्रोजेक्ट के निर्माण कार्य का उद्घाटन 7 दिसंबर 2020 को किया। इस प्रोजेक्ट की लागत बताएँ। तो आंसर करेंगे नरेंद्र मोदी के द्वारा आगरा में मेट्रो रेल प्रोजेक्ट के निर्माण कार्य का उद्घाटन 7 दिसंबर 2020 को किया गया। तो इस प्रोजेक्ट का लागत कितना रहा आपको बताना है, ठीक है। तो आंसर कीजिए, आंसर क्या हो सकता है, ठीक है। तो आंसर क्या होना चाहिए बताएंगे। आगरा में मेट्रो रेल प्रोजेक्ट के लिए कितना लागत लगा था ये आपको बताना है, ठीक है। पहले तो आप जानते हैं कि भारत में मेट्रो की शुरुआत कब हुई थी। भारत में मेट्रो रेल की शुरुआत कब हुई थी आपको पता है? मेट्रो रेल की शुरुआत कब हुई थी? भारत में मेट्रो रेल की शुरुआत कब हुई थी? तो याद रखना है उन्नीस सौ चौरासी, ठीक है। भारत में मेट्रो रेल की शुरुआत कब हुई थी? उन्नीस सौ चौरासी में, ठीक है। याद रखना है 24 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को, 24 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी इंपॉर्टेंट ईयर है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, तो याद रखना है। भारत में प्रथम मेट्रो रेलवे परियोजना की आधारशिला रखी गई थी कोलकाता में, ठीक है, और तभी प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी। तो याद रखना है कि 24 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को आंशिक रूप से वाणिज्यिक तौर पर पहला मेट्रो का परिचालन किया गया था। तो भारत में मेट्रो रेल की शुरुआत 24 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को हुई थी कोलकाता में, और प्रधानमंत्री कौन थी तभी? इंदिरा गांधी। तो 24 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को क्या हुआ था? भारत में मेट्रो रेल की शुरुआत हुई थी, याद रखिएगा। उन्नीस सौ चौरासी में ही राकेश शर्मा अंतरिक्ष गए थे, उन्नीस सौ चौरासी में ही इंदिरा गांधी की हत्या हुई थी, ठीक है। तो याद रखना है उन्नीस सौ चौरासी में राकेश शर्मा अंतरिक्ष गए थे, उन्नीस सौ चौरासी में इंदिरा गांधी की हत्या हुई थी। उन्नीस सौ चौरासी में ही अंटार्कटिका के ऊपर ओजोन परत में छिद्र है, ऐसा जोसेफ फॉरमैन ने बताया था, याद रखिएगा। और उन्नीस सौ चौरासी में ही भारत में मेट्रो रेल की शुरुआत हुई थी। तो 24 अक्टूबर उन्नीस सौ चौरासी को भारत में मेट्रो रेल की शुरुआत हुई थी, याद रखिएगा, ठीक है। और इस सवाल का आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी याद रखेंगे। तो नरेंद्र मोदी ने आगरा में मेट्रो रेल प्रोजेक्ट के निर्माण कार्य का उद्घाटन किया और आगरा में मेट्रो रेल प्रोजेक्ट का लागत कितना है तो याद रखना है आठ हज़ार तीन सौ उनासी पॉइंट छः दो करोड़, ठीक है। तो आठ हज़ार तीन सौ उनासी पॉइंट छः दो करोड़ लागत है आगरा में मेट्रो रेल प्रोजेक्ट का, याद रखिएगा। तो क्लास को फटाफट एक बार शेयर कर दीजिए आप लोग। अगला सवाल आंसर करेंगे, यहां पे आपका आंसर होगा आठ हजार तीन सौ उनासी पॉइंट बासठ, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी, ठीक है। तो इसको याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है। अगला सवाल आपको बताना, सशस्त्र सेना सशस्त्र सेना झंडा दिवस कब मनाया जाता है? तो सशस्त्र सेना झंडा दिवस कब मनाया जाता है? तो याद रखना है सशस्त्र सेना झंडा दिवस सात दिसंबर को मनाया जाता है, ठीक है। तो आर्म्ड फोर्सेस फ्लैग डे कब मनाया जाता है? तो सात दिसंबर, याद रखना है कि सात दिसंबर को सशस्त्र सेना झंडा दिवस मनाया जाता है। तो सात दिसंबर को सशस्त्र सेना झंडा दिवस मनाया जाता है।
अगला सवाल, अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस कब मनाया जाता है? इंटरनेशनल सिविल एविएशन डे कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस कब मनाया जाता है? तो बताएंगे अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन दिवस इंटरनेशनल सिविल एविएशन डे कब मनाया जाता है। ठीक है, तो याद रखना है इंटरनेशनल सिविल एविएशन डे 8 दिसंबर को, या कब मनाया जाता है बताएंगे, तो याद रखना है 7 दिसंबर को। ठीक है, इंटरनेशनल सिविल एविएशन डे, तो इंटरनेशनल सिविल एविएशन डे पूछा है। ठीक है, तो इंटरनेशनल सिविल एविएशन डे कब मनाया जाता है? तो 7 दिसंबर को इंटरनेशनल सिविल एविएशन डे मनाया जाता है, याद रखेंगे। और 7 दिसंबर को सशस्त्र झंडा दिवस भी मनाया जाता है, ये भी आपको याद रखना है। तो इंपॉर्टेंट सवाल है 7 दिसंबर। ठीक है, तो 7 दिसंबर को इंटरनेशनल सिविल एविएशन डे मनाया जाता है, याद रखेंगे। और अगर आपसे पूछे 11 दिसंबर को क्या मनाया जाता है, तो 11 दिसंबर को याद रखना है अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस मनाया जाता है। 11 दिसंबर को क्या मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस, याद रखिएगा 11 दिसंबर को अंतर्राष्ट्रीय पर्वत दिवस मनाया जाता है। ठीक है, और 7 दिसंबर को नागरिक उड्डयन दिवस के रूप में मनाया जाता है। आंसर ऑप्शन ए। अगर आपसे पूछे विश्व विरासत दिवस कब मनाया जाता है, फटाफट बताएंगे विश्व विरासत दिवस कब मनाया जाता है, तो याद रखना है विश्व विरासत दिवस 18 अप्रैल को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? तो विश्व विरासत दिवस 18 अप्रैल को मनाया जाता है। अगर आपसे पूछे पृथ्वी दिवस कब मनाया जाता है, तो 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया जाता है, याद रखिएगा 22 अप्रैल को पृथ्वी दिवस मनाया जाता है। अगर आपसे पूछे विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है, विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस 3 मई को मनाया जाता है, याद रखना है विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस कब मनाया जाता है, तो 3 मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। 3 मई को विश्व प्रेस स्वतंत्रता दिवस, 18 अप्रैल को विश्व विरासत दिवस मनाया जाता है, याद रखिएगा। ठीक है, और अगर आपसे पूछे विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है, तो बताएंगे विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है। विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है, तो विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है, तो याद रखना है विश्व मौसम विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है, 23 मार्च। 23 मार्च को याद रखना है, 23 मार्च को विश्व मौसम विज्ञान दिवस मनाया जाता है। और 23 मार्च को भगत सिंह जी की भगत सिंह जी की शहीदी दिवस भी मनाई जाती है, क्योंकि आप जानते हैं भगत सिंह जी 23 मार्च 1931 को शहीद हुए थे। ठीक है, तो विश्व मौसम विज्ञान दिवस 23 मार्च को मनाया जाता है, याद रखिएगा। ठीक है, तो इंपॉर्टेंट सवाल है, विश्व आर्द्र भूमि दिवस 2 फरवरी को विश्व आर्द्र भूमि दिवस मनाया जाता है, याद रखिएगा। 14 दिसंबर को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया जाता है। ठीक है, 14 दिसंबर को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया जाता है। विश्व पोलियो दिवस कब मनाया जाता है, तो इंपॉर्टेंट सवाल है, विश्व पोलियो दिवस कब मनाया जाता है, तो याद रखना है 24 अक्टूबर को विश्व पोलियो दिवस मनाया जाता है। और 24 अक्टूबर 1945 को संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना की गई थी, इसलिए यूएनओ दिवस भी मनाया जाता है 24 अक्टूबर को। समझ में आया? 24 अक्टूबर 1945 को यूनाइटेड नेशन यानी संयुक्त राष्ट्र की स्थापना की गई थी, इसलिए 24 अक्टूबर को संयुक्त राष्ट्र स्थापना दिवस मनाया जाता है और 24 अक्टूबर को ही विश्व पोलियो दिवस भी मनाया जाता है, याद रखिएगा। ठीक है, तो क्लास को प्लीज़ एक बार आप लोग शेयर कर दें ताकि और भी बच्चे क्लास में आ सकें।
अगला सवाल, Sakhir Grand Prix Formula two race जीतने वाले पहले भारतीय ड्राइवर निम्न में से कौन बन गए हैं? तो आंसर करेंगे Sakhir Grand Prix Bahrain Formula two race जीतने वाले पहले भारतीय ड्राइवर का नाम क्या है? ठीक है, तो याद रखना है मिक शूमाकर। आंसर क्या होगा? मिक शूमाकर। ठीक है, तो साखिर ग्रैंड प्रिक्स या बहरीन फार्मूला वन रेस जीतने वाले पहले भारतीय ड्राइवर का नाम क्या है? मिक शूमाकर। तो आंसर होगा option number A Mick Schumacher, याद रखना है। ठीक है, तो साखिर ग्रैंड प्रिक्स या बहरीन फार्मूला टू रेस जीतने वाले पहले भारतीय ड्राइवर का नाम क्या है? तो मिक शूमाकर, याद रखिएगा। यहाँ पे माफी चाहेंगे, यहाँ पे आपका आंसर होगा जेहान दारूवाला। ठीक है, याद रखिएगा जेहान दारूवाला आंसर होगा क्योंकि भारतीय पूछा गया है। ठीक है, तो इसके लिए आप इसको सुधार लीजिएगा। आपसे पूछा है Sakhir Grand Prix Bahrain Formula two race जीतने वाले पहले भारतीय ड्राइवर का नाम क्या है? तो याद रखिएगा Sakhir Grand Prix Bahrain Formula two race जीतने वाले पहले भारतीय ड्राइवर का नाम है जेहान दारूवाला। ठीक है, तो इसमें आंसर आप याद रखेंगे जेहान दारूवाला होगा आंसर ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, इसको याद रखिएगा, सुधार लीजिएगा। अगला सवाल, भारतीय रिजर्व बैंक ने रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट सुविधा कब से 24 इंटू सेवन देने की घोषणा की है? तो आंसर करेंगे, ठीक है, भारतीय रिजर्व बैंक आरबीआई के द्वारा रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट सुविधा कब से 24 इंटू सेवन देने की घोषणा की गई है? ठीक है, तो आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी 14 दिसंबर। ठीक है, तो आरबीआई के द्वारा रियल टाइम ग्रॉस सेटलमेंट सुविधा चौबीस दिसंबर सॉरी चौदह दिसंबर से 24 इंटू सेवन देने की घोषणा की गई थी, याद रखिएगा। इतना इंपॉर्टेंट सवाल नहीं है ये। और 14 दिसंबर को क्या मनाया जाता है? तो राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया जाता है 14 दिसंबर को। ठीक है, 14 दिसंबर को राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस मनाया जाता है, याद रखिएगा। ऑलराउंडर कोरी एंडरसन ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है, वो किस देश के खिलाड़ी है? ये पूछ सकता है कि ऑलराउंडर कोरी एंडरसन ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है, वह किस देश के हैं? तो आप जानते हैं न्यूजीलैंड के क्रिकेटर हैं कोरी एंडरसन। तो याद रखिएगा न्यूजीलैंड के क्रिकेटर कोरी एंडरसन ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास लेने की घोषणा की है। तो याद रखिएगा न्यूजीलैंड के क्रिकेटर कोरी एंडरसन ने अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट से संन्यास ले लिया है। अगला सवाल, नरेंद्र मोदी ने 10 दिसंबर 2020 को नए संसद भवन का शिलान्यास किया, इसकी निर्माण लागत कितनी है? तो आपको बताना है संसद भवन का शिलान्यास, नए संसद भवन का शिलान्यास नरेंद्र मोदी के द्वारा किया गया, तो इसका निर्माण लागत कितना है ये आपको बताना है। तो नए संसद भवन का निर्माण लागत कितना है? तो 971 करोड़ रुपया। तो याद रखिएगा नरेंद्र मोदी के द्वारा नए संसद भवन का शिलान्यास किया गया, नए संसद भवन का निर्माण लागत कितना है? 971 करोड़ रुपया, याद रखिएगा। तो आंसर क्या हो गया? Option number C.
अगला सवाल, जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2021 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो आंसर करेंगे जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक क्लाइमेट चेंज परफॉर्मेंस इंडेक्स 2021 में भारत को कौन सा रैंक मिला है? तो जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2021 में भारत को कौन सा स्थान मिला है? तो याद रखना ऑप्शन नंबर ए दसवां। जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2021 में भारत को कितना नंबर मिला है? तो याद रखना है दसवां स्थान मिला है। ठीक है, तो जलवायु जलवायु परिवर्तन प्रदर्शन सूचकांक 2021 में भारत को दसवां स्थान मिला है, याद रखिएगा। आंसर ऑप्शन ए, इंपॉर्टेंट सवाल है। अगला सवाल, डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन का पहला मुख्य कार्यकारी अधिकारी किस भारतीय अमेरिकी को नियुक्त किया गया है? तो आंसर करेंगे डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन का पहला मुख्य कार्यकारी अधिकारी किस भारतीय अमेरिकी को नियुक्त किया गया है? तो आपका आंसर क्या होगा? अनिल सोनी। याद रखिएगा अनिल सोनी को डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन का पहला मुख्य कार्यकारी अधिकारी चुना गया है। ठीक है, डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन का पहला मुख्य कार्यकारी अधिकारी किसे चुना गया? तो डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन का पहला मुख्य कार्यकारी अधिकारी अनिल सोनी को चुना गया। तो आंसर क्या होगा? अनिल सोनी को डब्ल्यू एच ओ फाउंडेशन का पहला मुख्य कार्यकारी अधिकारी चुना गया। आंसर ऑप्शन सी याद रखिएगा। अगला सवाल, रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2020 के विजेता का नाम बताएं। आंसर कीजिएगा रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2020 के विजेता का नाम बताएं। तो रविंद्रनाथ टैगोर पुरुष रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2020 किन्हें मिला? तो आपका आंसर क्या होगा? याद रखना है राजकमल झा। राजकमल झा को रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया। तो इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखिएगा राजकमल झा को रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया। ठीक है, तो रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार 2020 राजकमल झा याद रखिएगा। अगला सवाल, एफ ए ओ ने राजा भूमिबोल विश्व मृदा पुरस्कार 2020 के लिए किसे चुना? तो आंसर करेंगे एफ ए ओ ने राजा भूमिबोल विश्व मृदा दिवस पुरस्कार 2020 के लिए किसे चुना? ठीक है, तो आंसर कीजिए। तो सही आंसर क्या होगा? एफ ए ओ के द्वारा राजा भूमिबोल विश्व मृदा दिवस पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया गया भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद आई सी ए आर को। तो Indian Council of Agriculture Research I C A R का फुल फॉर्म है। तो अगर आपसे पूछे आई सी ए आर का फुल फॉर्म क्या है, तो Indian Council of Agriculture Research. ठीक है, और Indian Council of Agriculture Research यानी भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद को विश्व मृदा दिवस पुरस्कार 2020 से सम्मानित किया जाएगा, मतलब किया गया। याद रखना है एफ ए ओ ने राजा भूमिबोल विश्व मृदा दिवस पुरस्कार 2020 के लिए किसे चुना? तो याद रखना है भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद को। ठीक है, अगला सवाल, सेना प्रमुख जनरल एम एम नरवणे ने दिसंबर 2020 में किन खाड़ी देशों की पहली यात्रा की? तो 2020 का सवाल है, देखिए उसी के हिसाब से आंसर करना है, ठीक है। सेना प्रमुख जनरल एम एम नरवणे ने दिसंबर 2020 में किन खाड़ी देशों में पहली बार यात्रा की? ठीक है, तो याद रखना है यूएई और सऊदी अरब, ठीक है, यूएई और सऊदी अरब, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। तो 2020 ईस्वी में तभी के जनरल एम एम नरवाने ने पहली आ, अपनी मतलब खाड़ी देशों में पहली यात्रा की थी। तो कौन कौन सा खाड़ी देश? सऊदी अरब और यूएई। तो याद रखिएगा कि सेना प्रमुख जनरल एम एम नरवणे ने दिसंबर 2020 में खाड़ी देशों संयुक्त अरब अमीरात और सऊदी अरब की यात्रा की थी। तो आपका आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अगला सवाल, किस राज्य ने सांपों व अन्य सरीसृपों जानवरों के लिए पहला एली एलिवेटेड इको ब्रिज बनाया है? तो आंसर करेंगे, किस राज्य ने सांपों व अन्य सरीसृपों जानवरों के लिए पहला एलिवेटेड इको ब्रिज बनाया है? तो ये इंपॉर्टेंट सवाल है, किस राज्य के द्वारा सांपों व अन्य सरीसृपों जानवरों के लिए पहला एलिवेटेड इको ब्रिज बनाया गया है? तो याद रखना इंपॉर्टेंट सवाल है, उत्तराखंड। उत्तराखंड राज्य में सांपों व अन्य सरीसृपों जानवरों के लिए पहला एलिवेटेड इको ब्रिज बनाया गया है। तो याद रखिएगा, सांप और अन्य सरीसृप जानवर के लिए पहला एलिवेटेड इको ब्रिज कहाँ पे बनाया गया? तो उत्तराखंड में बनाया गया है। आंसर ऑप्शन नंबर ए याद रखिएगा, ठीक है, समझ में आया? तो आंसर क्या होगा? Option number A Uttarakhand. अगला सवाल, नरसंहार के शिकार और इसके पीड़ितों की गरिमा और इस अपराध की रोकथाम का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया? तो अच्छा सवाल है, आंसर करेंगे, नरसंहार के शिकार और नरसंहार के शिकार और इसके पीड़ितों की गरिमा और इस अपराध की रोकथाम का अंतर्राष्ट्रीय दिवस कब मनाया गया? तो 9 दिसंबर को। तो याद रखिएगा, याद रखेंगे नरसंहार के शिकार और इसके पीड़ितों की गरिमा और इसके अपराध की रोकथाम का अंतर्राष्ट्रीय दिवस 9 दिसंबर को मनाया गया। इंपॉर्टेंट सवाल है, याद रखिएगा। अगला सवाल, अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस कब मनाया गया? अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार विरोधी दिवस कब मनाया जाता है? अंतर्राष्ट्रीय भ्रष्टाचार निरोधी दिवस कब मनाया जाता है? इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे कब मनाया जाता है? तो याद रखिएगा 9 दिसंबर। 9 दिसंबर को इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे मनाया जाता है। इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे कब मनाया जाता है? तो 9 दिसंबर को इंटरनेशनल एंटी करप्शन डे मनाया जाता है, याद रखिएगा।
अगला सवाल, पार्थिव पटेल ने दिसंबर 2020 में क्रिकेट के किस फॉर्मेट से संन्यास लेने की घोषणा की? तो पार्थिव पटेल को आप जानते होंगे, तो पार्थिव पटेल ने दिसंबर 2020 में क्रिकेट के किस फॉर्मेट से संन्यास लेने की घोषणा की? तो आपको पता होगा क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास ले लिया है पार्थिव पटेल ने, ठीक है। वनडे, टेस्ट और टी ट्वेंटी से संन्यास ले लिया है पार्थिव पटेल ने। तो पार्थिव पटेल ने क्रिकेट के अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास ले लिया है, याद रखिएगा। आंसर क्या होगा? Option number D, Parthiv Patel ने, ठीक है, क्रिकेट के सभी फॉर्मेट से संन्यास की घोषणा की है। Answer option D. अगला सवाल, कोरोना वैक्सीन की तैयारियों का जायजा लेने के लिए 9 दिसंबर 2020 को कितने देशों के राजनयिक भारत बायोटेक के लैब पहुंचे? तो आंसर करेंगे, कोरोना वैक्सीन की तैयारियों का जायजा लेने के लिए 9 दिसंबर 2020 को कितने देशों के राजनयिक भारत बायोटेक के लैब भारत बायोटेक के लैब पहुंचे थे? तो आंसर क्या होगा? चौंसठ देश, ठीक है, आंसर होगा चौंसठ देश। तो याद रखना है, कोरोना वैक्सीन की तैयारियों का जायजा लेने के लिए 9 दिसंबर 2020 को चौंसठ देशों के राजनयिक भारत बायोटेक के लैब पहुंचे थे। आंसर हो गया ऑप्शन डी, चौंसठ देश। अगला सवाल, ऑल इंडिया रेडियो के लेखक साहित्यकार डॉक्टर मधुकर गंगाधर का निधन 7 दिसंबर 2020 को हो गया, वह कहाँ के रहने वाले थे? तो बताएंगे, ठीक है, ऑल इंडिया रेडियो के लेखक साहित्यकार, ऑल इंडिया लेखक, ऑल इंडिया रेडियो के लेखक और साहित्यकार डॉक्टर मधुकर गंगाधर का निधन हो गया, वह कहाँ के रहने वाले थे आपको बताना है। तो याद रखना है बिहार, ठीक है। ऑल इंडिया रेडियो के लेखक और साहित्यकार थे डॉक्टर मधुकर गंगाधर, जिनका निधन हो गया, वह कहाँ के रहने वाले थे? तो बिहार राज्य से बिलोंग करते थे, ठीक है। तो याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट सवाल है, पूछेगा आपसे डॉक्टर मधुकर गंगाधर क्यों प्रसिद्ध थे? तो doctor Madhukar Gangadhar all India radio के लेखक और साहित्यकार थे, जो कि बिहार के रहने वाले थे, इनका हाल ही में निधन हो गया है। अगला सवाल, भारतीय हस्तशिल्प सप्ताह कब से कब तक आयोजित किया जाता है? आंसर करेंगे, भारतीय हस्तशिल्प सप्ताह कब से कब तक आयोजित किया जाता है? तो याद रखिएगा, भारतीय हस्तशिल्प सप्ताह 8 से 14 दिसंबर तक आयोजित किया जाता है। भारतीय हस्तशिल्प सप्ताह 8 से 14 दिसंबर तक आयोजित किया जाता है, याद रखिएगा। अगला सवाल, केंद्र सरकार ने अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल का कार्यकाल दूसरी बार कब तक के लिए बढ़ा दिया है? तो आंसर करेंगे, केंद्र सरकार के द्वारा अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल का कार्यकाल दूसरी बार कब तक के लिए बढ़ा दिया गया है? तो अटॉर्नी जनरल महान्यायवादी के के वेणुगोपाल का कार्यकाल दूसरी बार कब तक के लिए बढ़ा दिया गया है आपको बताना है। तो याद रखना है 30 जून 2022, ठीक है। अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल का कार्यकाल दूसरी बार कब तक के लिए बना दिया गया है? तो 30 जून 2022 तक के लिए अटॉर्नी जनरल के के वेणुगोपाल जी का कार्यकाल दूसरी बार बढ़ा दिया गया। तो आपका आंसर क्या होगा? ठीक है, ऑप्शन नंबर ए, 30 जून 2022 तक के के वेणुगोपाल जी महान्यायवादी यानी अटॉर्नी जनरल के पद पे रहेंगे, याद रखेंगे। तो आंसर हो गया ऑप्शन नंबर ए।
अगला सवाल, तीरंदाजी विश्व कप 2021 के मिक्स डबल्स में किस पति पत्नी खिलाड़ी ने गोल्ड मेडल जीता? तो आंसर करेंगे तीरंदाजी विश्व कप 2021 के मिक्स डबल्स कैटेगरी में किस पति पत्नी ने गोल्ड मेडल जीता? तो आपका सही आंसर क्या होगा? आप देख, नाम देख के ही आंसर कर सकते हैं, दीपिका कुमारी और अतुन दास। दीपिका कुमारी तीरंदाजी में बहुत आ, बोल सकते हैं कि इंडिया की नंबर वन प्लेयर हैं और साथ ही साथ विश्व की भी ये नंबर वन प्लेयर में आपको आपको याद रखना है कि कंसीडर की जाती है दीपिका कुमारी। तो रैंक तो चेंज होते रहता है, लेकिन याद रखना है कि विश्व की टॉप तीरंदाजी की प्लेयर हैं दीपिका कुमारी। ठीक है, भारत ही नहीं विश्व की टॉप प्लेयर हैं, तो रैंक तो आगे पीछे होते रहता है, लेकिन ये टॉप प्लेयर हैं, तो यहाँ से आपको पता होगा, अगर आप जानते होंगे तो आप आराम से आंसर कर सकते हैं। ठीक है, पूछेगा आर्चरी वर्ल्ड कप 2021 के मिक्स डबल्स कैटेगरी में किस पति पत्नी ने गोल्ड मेडल जीता? तो दीपिका कुमारी और अतुन दास। ठीक है, तो दीपिका कुमारी तीरंदाजी की प्लेयर हैं और अतुन दास भी बहुत बड़े तीरंदाज के प्लेयर हैं। ठीक है, ये भी बहुत फेमस तीरंदाज हैं। तो याद रखना है दीपिका कुमारी और अतुन दास ने तीरंदाजी में गोल्ड मेडल जीता है मिक्स डबल्स के लिए। ठीक है, तीरंदाजी वर्ल्ड कप में। तो answer option number A important सवाल है, याद रखिएगा। अगला सवाल, तीरंदाजी विश्व कप 2021 में मिश्रित वर्ग में भारत के किन तीन खिलाड़ियों ने गोल्ड मेडल जीता? ठीक है, तीरंदाजी विश्व कप 2021 में मिश्रित टीम वर्ग में भारत के किन तीन खिलाड़ियों ने गोल्ड मेडल जीता? ठीक है, तो याद रखना है, आंसर क्या होगा बताएं। तीरंदाजी विश्व कप 2021 में भारत के किन तीन खिलाड़ियों ने मिश्रित वर्ग में गोल्ड जीता? तो आपका आंसर होगा दीपिका कुमारी, अंकिता अंकिता भकत और कोमलिका बारी। ठीक है, ठीक है, तो याद रखिएगा दीपिका कुमारी, अंकिता भकत और कोमलिका बारी, आपका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अगला सवाल, दुनिया की नंबर वन तीरंदाज आर्चरी खिलाड़ी रिकर्व कैटेगरी में कौन बन गई हैं? तो आपको बताना है दुनिया की नंबर वन तीरंदाज आर्चरी खिलाड़ी रिकर्व कैटेगरी में कौन बन गई हैं? तो आप देख के आंसर करेंगे दीपिका कुमारी। ठीक है, तो दीपिका कुमारी विश्व की नंबर वन तीरंदाज खिलाड़ी हैं रिकर्व कैटेगरी में, याद रखिएगा। तो आपका आंसर क्या हो गया? दीपिका कुमारी, याद रखिएगा। और ये झारखंड से बिलोंग करती हैं दीपिका कुमारी, जो कि तीरंदाजी तीरंदाजी की प्लेयर हैं, आर्चरी की प्लेयर हैं दीपिका कुमारी, झारखंड की रहने वाली हैं, याद रखिएगा। ठीक है, तो आंसर क्या हो गया? Option number C. अगला सवाल, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन ने कोविड से प्रभावित अर्थव्यवस्था में तेजी लाने के लिए कितनी रकम के राहत पैकेज की घोषणा जून 2021 में की? ठीक है, तो आंसर करेंगे, क्या आंसर हो सकता है? तो आपका आंसर क्या होगा बताएं। वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन जी के द्वारा कोविड से प्रभावित अर्थव्यवस्था में तेजी लाने के लिए कितनी रकम के पैकेज की घोषणा जून 2021 में की गई? तो याद रखना है, आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए आपका सही आंसर होगा, याद रखिएगा। ठीक है, तो क्लास को प्लीज़ एक बार आप लोग शेयर कर दीजिए ताकि और भी बच्चे क्लास में आ सकें और क्लास का लाभ उठा सकें।
अगला सवाल, भारत ने कोविड 19 की चौथी वैक्सीन मॉडर्ना को मंजूरी दी, यह किस प्रकार की वैक्सीन है? तो आंसर करेंगे, भारत ने कोविड 19 की चौथी वैक्सीन मॉडर्ना को मंजूरी दी है, तो यह किस प्रकार का वैक्सीन है? यानी वायरल वायरल वेक्टर है, एमआरएनए है, या उपरोक्त में से दोनों है, या इनमें से कोई नहीं। तो याद रखना है कोविड 19 का चौथा वैक्सीन मॉडर्ना को भारत के द्वारा मंजूरी दिया गया है और यह किस प्रकार का वैक्सीन है? तो एमआरएनए टाइप का वैक्सीन है। तो आपका आंसर हो गया ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, तो भारत के द्वारा कोविड 19 की चौथी वैक्सीन मॉडर्ना को मंजूरी दी गई है और यह एमआरएनए प्रकार की वैक्सीन है, याद रखिएगा। ठीक है, तो आंसर ऑप्शन बी। तो इतना ही सवाल था। आप सभी से हम्बल रिक्वेस्ट करेंगे कि प्लीज़ आप लोग क्लास को सपोर्ट कीजिए, क्लास को लाइक और शेयर अवश्य करें। साथ ही साथ आप सभी से रिक्वेस्ट करेंगे कि आप अगर चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और क्लास में रेगुलर रहिए, क्लास को सपोर्ट कीजिए। ठीक है, तो मिलते हैं आपसे अगले क्लास में। आप सभी का तहे दिल से धन्यवाद करेंगे। जय हिंद, जय भारत, जय बीएसए, धन्यवाद।